हरे कृष्णा। भगवत गीता में भगवान कृष्ण कहते हैं, पत्रम पुष्पम फलम तोयम यो मे भक्त्या प्रयच्छति तदहम भक्ति उपहृतम अस्नामी प्रयतात्मना। अर्थात भगवान कृष्ण अर्जुन से कहते हैं कि कोई यदि मुझे श्रद्धापूर्वक एक पत्ता, फूल, फल या थोड़ा पानी अगर अर्पित करता है तो मैं उसे तुरंत ही स्वीकार कर लेता हूँ। कहने का भाव यह है कि यदि कोई अहंकार पूर्वक भगवान को बहुत बड़ी बड़ी संपत्ति, धन अर्पित करे तो भी भगवान उसे स्वीकार नहीं करते। कोई कह सकता है कि क्या भगवान इतने से संतुष्ट हो जाएँगे? तो इसके पीछे एक कथा आती है। जब भगवान कृष्ण छोटे थे तो गोकुल में एक दिन एक गरीब फल बेचने वाली फल बेचते हुए आई। सुबह से उसके कोई भी फल बिक्री नहीं हुए थे तो हताश होकर वह नंद महाराज के महल के सामने पहुँची। वहाँ पर नन्हे कृष्ण खेल रहे थे। जैसे ही उन्होंने फल वाली से यह पुकार सुनी कि फल ले लो फल तो भगवान कृष्ण तुरंत ही उसके पास गए और उन्होंने उनसे कहा कि मुझे भी कुछ फल चाहिए। उस फल वाले ने कहा कि बेटा, फल तो मैं तुम्हें दूँगी, पर उसके बदले तुम मुझे क्या दोगे? भगवान कृष्ण ने कहा, मैं मैं इसके बदले आपको क्या दे सकता हूँ? तो उन्होंने कहा कि हमें कुछ भी खरीदने से पहले कुछ भी अगर हम लेते हैं तो उसके बदले हमें कुछ देना पड़ता है। तो तुम अपनी माता से कुछ धन ले आओ या कुछ वस्तु ले आओ, जैसे चावल। तो भगवान कृष्ण तुरंत वहाँ से उठकर गए और घर के पास में एक चावल की बोरी रखी हुई थी, तो वहाँ से उन्होंने कुछ दाने चावल उठा लिए। अब भगवान कृष्ण के हाथ तो बड़े छोटे थे, क्योंकि वो काफ़ी छोटी उम्र में थे, तो उनके हाथ काफ़ी छोटे थे और जब वो ठुमकते ठुमकते चलते हुए वहाँ से आए तो बहुत सारे चावल के दाने गिरते भी गए। जब वो फल वाले के पास पहुँचे तो उनके हाथ में कुछ चार पाँच दाने ही बचे थे। जब फल वाली ने देखा तो उसे इतना प्रेम आया भगवान कृष्ण को देखकर, उसने तुरंत ही कहा, कोई बात नहीं, तुम्हारे हाथ में तो एक भी चावल के दाने नहीं बचे, लेकिन तुम जितने चाहो उतने दाने ले जा, उतने फल ले जा सकते हो और ये फल तुम्हारे ही हैं, तुम्हें जितनी इच्छा तुम खा सकते हो। भगवान कृष्ण खुशी खुशी जितने उनके हाथ में हो सकता था उन्होंने पकड़ा और वो फल लेकर अपने घर की तरफ चल पड़े। उनकी सुंदरता को देखकर फल वाली उन्हें निहारती ही रह गई, लेकिन जब उसने फल का फल की टोकरी उठाई तो उसे बहुत भारी महसूस हुआ।
पर उसने फिर ध्यान से देखा तो उसके फल की टोकरी में फलों के जगह वहाँ पर सोने चांदी और अमूल्य रत्न वहाँ पर भरे हुए थे। उसे देखते ही उसे इतना आश्चर्य हुआ कि मेरे फल, जो भी बचे हुए फल थे, वो सभी सोने चांदी चांदी एवं अमूल्य हीरे से भर गए हैं। तो उसे बहुत ही आश्चर्य हुआ। इस कथा से हमें समझ में आता है कि अगर हम भगवान कृष्ण को श्रद्धा एवं प्रेम पूर्वक जो कुछ भी अर्पित करते हैं तो भगवान उसके लाखों करोड़ों गुना हमें वापस करते हैं। न सिर्फ भौतिक रूप से बल्कि आध्यात्मिक रूप से भी। न सिर्फ वे हमें भौतिक संपत्ति प्रदान करते हैं, बल्कि वो हमें आध्यात्मिक रूप से भी ऊपर उठाते हैं। भगवान को वैसे तो कुछ नहीं चाहिए, भगवान सभी ऐश्वर्यों से परिपूर्ण है, लेकिन जो भगवान को देता है वह अपना ही भला करता है। इस संबंध में एक उदाहरण श्रील प्रभुपाद जी देते हैं कि यदि कोई अपना चेहरा को बहुत सुंदर से ढंग से सजाता है तो जब वो आईने में अपना प्रतिबिंब देखता है तो उसका प्रतिबिंब भी सजा हुआ दिखता है। तो श्रील प्रभुपाद इस उदाहरण के द्वारा समझाते हैं कि यदि हम भगवान कृष्ण को कुछ अर्पित करेंगे तो उससे हमारा ही फायदा होगा, हमारा ही लाभ होगा। भगवान इसके अगले श्लोक में कहते हैं अर्जुन से कि जो कुछ भी तुम करते हो अर्जुन, जो कुछ भी तुम खाते हो, जो कुछ भी तुम प्राप्त करते हो, वह सब कुछ मुझे अर्पित करो। भगवान ऐसा इसलिए कहते हैं क्योंकि वो हमारी भलाई चाहते हैं। ऐसा कहा गया है, तन पवित्र सेवा किए, धन पवित्र दिए दान, मन पवित्र हरि भजन से त्रिविध हो कल्याण। अर्थात यदि हम सेवा करते हैं तो हमारा तन पवित्र होता है, यदि हम दान करते हैं तो उससे हमारा धन पवित्र होता है, और यदि हम भगवान का हरि भजन करते हैं तो हमारा मन पवित्र होता है। इस प्रकार से तन, मन और धन तीनों का कल्याण होता है। तो यदि आपके पास समय नहीं है, आपके पास पूरा जीवन आप भगवान को इस तरह से समर्पित नहीं कर सकते, तो हम जो भी कमाते हैं या भगवान से जो भी हम प्राप्त करते हैं इस संसार से, इस प्रकृति से, तो हमें भगवान को अर्पित करना चाहिए। इससे हम स्वयं का ही लाभ करेंगे। तो आप सभी से निवेदन है कि श्रद्धापूर्वक, प्रेम पूर्वक आप भगवान को जो भी आप अर्पित करेंगे, इससे आपका न सिर्फ भौतिक बल्कि आध्यात्मिक लाभ भी होगा। हरे कृष्णा।